लेटेस्ट खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले आगामी 24 घंटों में गुजरात हो जाएगा पानी पानी अहमदाबाद मुंबाई और दक्षिन गुजरात में भारी बारिश के बाद अब गुजरात के अन्य हिस्सों में भारी बारिश की आतुरता से रहा देखी दा रही है बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर सिस्टम गुजरात में भारी बारिश ला सकता है यह सिस्टम उडिशा, च्छतीजगर, मध्यप्रदेश, राजिस्तान होते हुए उतर गुजरात और मध्या गुजरात पहुचता है परन्तु इस साल ऐसा नहीं होने से केवल दक्षिन गुजरात में ही अच्छी बारिश हो पाई पर अगले 24 गंटों में पूरे गुजरात को पानी पानी करने वाला सिस्टम तयार हो गया है अगे बढ़ रहा है सेर्जोन, मुंबाई और दक्षिन गुजरात में तयार हुआ सेर्जोन, मध्या और उतर गुजरात की तरफ आगे बढ़ रहा है इस से 11 जुलाई से गुजरात के अधिकांश इलाकों में भारी बारिश होने का अनुमान है दक्षिन गुजरात के अलावा अन्य हिस्साएं में अच्छी बारिश हुई ही नहीं है पर अगले 5 दिनों तक पूरे राज्ये में भलकी से तेज बारिश होगी ऐसा अनुमान लगाया गया है मौसम विशेशग्य अंकित पटेल के अनुसार मुंबई और दक्षिन गुजरात में सेर्जोन के हवाओं के कारण भारी बारिश हो रही है अब यह गुजरात की ओर आगे बढ़ रहा है अगले पांच दिनों में कहां कहां होगी बारिश 11 जुलाई गुजरात सवराष्ट में और वलसार, नवसारी, तापी, सूरत, नर्मदा, भरुच, वडोद्रा, पंचमहाल और दमन 12 जुलाई बनासकान था महेसाना, अरवल्ली, वलसार, नवसारी, दाहोद, दादरानागर हवेली 13 जुलाई वलसार, नवसारी, दमन, दादरानागर हवेली में भारी बारिश की चेतवनी 14 जुलाई बनासकान था दक्षिनवलसाड, नवसारी, दमन, दाद्रानागर हवेली गेर 15 जुलाई दक्षिनवलसाड, नवसारी, दमन, दाद्रानागर हवेली